नमस्कार, ताजा अपडेट के साथ मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। आप देख रहे हैं TV20 NEWS। अपने अपने क्षेत्रों की खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। हम शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला।
AZAMGARH की अतरौलिया से खबर है, जहां निःशुल्क मेडिकल कैंप में पहुंचे सैकड़ों लोग। डॉक्टर मनीष त्रिपाठी ने इलाज कर बांटी निःशुल्क दवाइयां। बता दें कि क्षेत्र के देहुला शोभा ग्राम सभा में एक निःशुल्क चिकित्सक कैंप का आयोजन कुणाल फाउंडेशन द्वारा कराया गया, जहां गरीब तथा हड्डी रोग से परेशान सैकड़ों लोगों का मुफ्त इलाज कर मुफ्त दवाइयां बांटी गई। डॉक्टर मनीष त्रिपाठी के द्वारा निःशुल्क चिकित्सा कैंप का आयोजन लगातार कर रहे हैं, जिसमें सैकड़ों लोग अपना इलाज कराकर लाभान्वित होते हैं तथा उन्हें निःशुल्क दवाइयाँ भी दी जाती हैं। गांव में हल्के फुल्के जोड़ों के दर्द को लोग दरकिनार करते हुए अपने दैनिक कार्य करते रहते हैं, जो बाद में एक बड़ी बीमारी बन जाती है, जिसका इलाज करा पाना या तो मुश्किल होता है या पैसे के अभाव में गरीब इलाज नहीं करा पाते। ऐसे लोगों का मेडिकल कैंप लगाकर इलाज किया जा रहा है। आज सुनाते हैं कि डॉक्टर मनीष त्रिपाठी और कुणाल फाउंडेशन के अध्यक्ष संदीप पांडे ने क्या कुछ कहा।
संतुलन में आपका कैंप लगा है, लगातार कोरोना काल से आप कैंप लगा रहे हैं और निःशुल्क दवा बांट रहे हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
जी जी। जी जी। जी, हमने लगातार दो से तीन साल से लगातार हम लोग कैंप कर रहे हैं और अलग अलग क्षेत्रों में, विभिन्न क्षेत्रों में ये कैंप लगाया जा रहा है। और यूजली ये छः जो मेडिकल कैंप है मैं ग्रामीण क्षेत्रों में लगाता हूँ, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र के लोग सबसे लेट अस्पताल जाना पसंद जाना लेट जाते हैं। उसके पीछे बहुत सारे रीज़न है, क्योंकि इलाज का अभाव है और उनकी जो छोटी मोटी बीमारी है उसमें वो बर्दाश्त करके अपना जीवन यापन करते रहते हैं। और जब वो बाद में वो बीमारी गंभीर हो जाती है तब वो अस्पताल जाते हैं। तो इस मेडिकल कैंप से उनको जागरूक करते हैं कि आपको ये दिक्कत हो रही है, अगर वो शुरुआत में ही जागरूक हो जाएंगे तो बीमारी बड़ी नहीं होगी और उसका इलाज ईज़िली हो पाएगा।
जिस तरह से सर आपका जनसंपर्क भी बहुत तेजी में चल रहा है, आप कैंप भी लगा रहे हैं, क्या आगे कोई चुनाव लड़ने का विचार है या ऐसा कुछ?
जी, अतरौलिया विधानसभा से हम तैयारी कर रहे हैं और अब यहाँ पहले हम जनता के बीच में लंबे समय से आ रहे हैं। जब अगर जनता चाहेगी कि अगर यहाँ से मैं लड़ूँ तो मैं आगे चुनाव लड़ूंगा।
अच्छा, जैसे हड्डी रोग विशेषज्ञ सर आप हैं, और जैसे कि हड्डी की क्या मेन क्या है जो मरीज AZAMGARH नहीं पहुंच पाते हैं, मेन कारण क्या है?
आ, असल में जो हड्डी की बीमारी है उसमें शुरुआती दौर में छोटा हल्का दर्द होता रहता है, घुटना थोड़ा थोड़ा ख़राब होता रहता है। तो यहाँ गांव के लोग उस दर्द को बर्दाश्त करते हैं, उसी पे चलते रहते चलते रहते। जब वो पूरी तरह हड्डी ख़राब हो जाती है, जब उनका चलना दुश्वार हो जाता है, तब वो अस्पताल जाना पसंद करते हैं। और आ, मैं गांव के लोगों की जागरूक भी करूंगा कि हड्डी के, मैंने देखा है कि बच्चों के इलाज में जब बच्चों को चोट लगती है हड्डियों में, तो वहीं लोकल किसी जो डॉक्टर नहीं होते हैं, ऐसे ही अपना लोकल प्रैक्टिस करते हैं, तो उनसे गलत इलाज करा के बच्चों का हाथ ख़राब कर देते हैं। फिर जब बच्चों में ये अगर लेट हो जाता है इलाज में तो उनका वापस ठीक होना मुश्किल होता है और उससे बच्चों का पूरा जीवन बेकार हो जाता है।
सर एक प्रश्न और पूछेंगे, जैसे कि आप कैंप लगा रहे हैं, यहाँ पे लाभार्थी अगर आपके अस्पताल में पहुंचेंगे क्या उनको भी लाभ मिलेगा?
जी जी, हम उस पर मेंशन करते हैं मेडिकल कैंप है, जैसे दूर से आते हैं, अतरौलिया दूर हमारे अस्पताल के लिए थोड़ा दूर पड़ता है, दूर गांव से लोग आते हैं, तो मेडिकल कैंप लगाने से उनको डायरेक्ट उनको तुरंत दिखा दिया जाता है, जिस पर जो मेडिकल कैंप पे रहते हैं कि वो जल्द से जल्द अपने घर वापस जा सके।
और जो भी जिस तरह का पेशेंट आता है, अगर उसके पास पैसे नहीं है, पैसे का भाव है, तो उसमें हर तरह की मदद की जाती है। जैसे एक्सरे जो कोई जाँच हुई तो उसमें मदद कर दी जाती है। जो कुछ दवाएँ हमारे पास अवेलेबल रहती है वो दवाएँ उनको फ्री।
परिचय दीजिए सर प्लीज़।
सर नमस्कार, मैं संदीप पांडे, मैं कुणाल फाउंडेशन का अध्यक्ष हूँ और मैं अपने द्वारा मैंने सोचा कि कुछ गरीबों के लिए यहाँ पे कुछ सहयोग किया जाए।
ये कौन सी जगह है, कहाँ पे है ये, इसके बारे में बताइए।
ये ग्राम देहुला शोभा है, यहाँ पे जो है कि मतलब कैंप लगवाया गया है डॉक्टर
ये कुणाल फाउंडेशन की तरफ से कैंप लगा हुआ है, डॉक्टर आए हैं हाथी हड्डी रोग विशेषज्ञ, ये इसके बारे में बता दीजिए।
जी जी हड्डी रोग विशेषज्ञ मनीष मनीष त्रिपाठी जी आए हुए हैं। यहाँ पे हमने सोचा अपने एनजीओ के माध्यम से जो है कुछ गरीब असहाय लोग जो हैं गांव के, जो बड़े बड़े अस्पतालों में नहीं जाना पसंद, मतलब जाने से डरते हैं, सोचते हैं इतना बड़ा अस्पताल है, कैसे नंबर लगेगा, कितना पैसा लगेगा, इन सब चीज़ों से वो लोग डरते हैं। इसलिए घर पे ही कुछ हल्के फुल्के पेन किलर खा के या घरेलू उपचार करके वो लोग जो है कि घर में ही रह जाते हैं, जिससे बीमारियां बड़ी हो जाती हैं। लाख में उनको वही चल के काफ़ी ज़्यादा खामियाजा भुगतना पड़ता है। इसलिए मैंने सोचा कि डॉक्टर साहब के माध्यम से यहाँ पे जो है अपने गांव में जो गरीब असहाय लोग हैं उन लोगों की कुछ मदद पहुंचाई जाए। इसलिए मैंने इस कैंप के माध्यम से जो है कि निःशुल्क जो है दवा वितरण करवाया हूँ और निःशुल्क इसमें जो है उपचार हो रहा है।
कितने लोग लगभग लाभार्थी हुए होंगे इसमें कैंप?
लगभग डेढ़ सौ प्लस लोग लाभान्वित हो चुके हैं अभी तक।
दवा भी निःशुल्क बांटी जा रही है।
दवा भी निःशुल्क है। अब आगे आगे भी चल के मैं अपने एनजीओ के माध्यम से इसी तरह से और भी डॉक्टरों को बुलाऊंगा और छोटे मोटे काम जो है ऐसे ही करता रहूँगा, सबकी मदद करवाता रहूँगा।